हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद कर रहा हूँ बहुत ही अच्छे होंगे, पढ़ाई लिखाई आप लोगों की बहुत अच्छे से चल रही होगी। ERAWORLD में आपका स्वागत है। और चैनल को थोड़ा सा सब जो है सब्सक्राइब कीजिए, जो है आप लोग सब्सक्राइब ही नहीं कर रहे हो ना लाइक कर रहे हो, कमेंट वमेंट भी बहुत ज़्यादा नहीं आता। कमेंट करके अपने सुझाव जो है देते रहिए, जो है किस तरीके से और भी आप लोगों को जो है सुविधा हम लोग जो है दे सकें। जैसे कि फ्री क्विज के बारे में बता दें, ग्यारह ए एम पर फ्री क्विज हो रही है, ठीक है, बारह पी एम पर पेड क्विज हो रही है हमारा। कोई भी चीज़ आप जो है अगर इससे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर पर आप संपर्क कीजिए और वहाँ से जुड़ जाइए, टेलीग्राम से जुड़ जाइए। बाकी कोर्स के बारे में भी जानकारी देते रहेंगे। सब्सक्राइब करते रहिए, कमेंट भी करिए, लाइक कर दिया कीजिए जो है। और चलते हैं हम लोग, आज 16 फरवरी है, आज इसका current affairs हम लोग देखते हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आप लोगों का आते हैं अपने current affairs की तरफ। ये देखिए आज 16 फरवरी है, 16 फरवरी का current affairs देखेंगे। पहला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है कि एयर इंडिया के एमडी एंड सीईओ कौन बने? सतीश चंद्रा, सौरभ कुमार, इल्कर आईसी, मिसुर महा। कौन बने हैं? इल्कर आईसी जी बने हैं, ठीक है। एमडी और सीईओ एयर इंडिया का किसे बनाया गया है? इल्कर आईसी जी को बनाया गया है। ये इसके पहले कहाँ के, मतलब किसके अध्यक्ष रह चुके हैं, पूर्व अध्यक्ष? जो टर्किश एयरलाइंस है, टर्किश एयरलाइंस, इसके क्या है, पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं। अभी कार्यभार किसका सौंपा गया है इनको? एयर इंडिया का कार्यभार सौंपा गया है, ठीक है। इनका जन्म जो है 1971 में हुआ था, तभी से जो है फिर इसके बाद जो है उन्नीस सौ चौरानवे से लगातार ये एक विशेषज्ञ के रूप में सेवा दे रहे हैं, ठीक है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है, भारत, ऑस्ट्रेलिया और किस देश ने एक साथ अंतर्राष्ट्रीय कार्यशाला आयोजित किया? इंडोनेशिया, मालदीव, श्रीलंका, सिंगापुर, यानी कि तीन देश हैं। तो इसमें कौन सा देश है? सिंगापुर देश है, जो भारत, ऑस्ट्रेलिया और सिंगापुर ने मिलकर के एक अंतर्राष्ट्रीय कार्यशाला का आयोजन किया। यह कार्यशाला का आयोजन किस लिए किया गया है? महत्वपूर्ण ये है, किस लिए किया गया है? जो, जो है समुद्र में जो प्लास्टिक फैल रहा है, समुद्री प्लास्टिक कचरा, समुद्री प्लास्टिक कचरा को जो है समाप्त करने के लिए, जो भी जैसे कि अंतरिक्ष में हमारे कचरा फैलता है, वैसे समुद्र में है, और यहाँ पे हमारे धरातल स्तर पर तो जो कचरा वचरा होता है उसे तो समाप्त ही किया जा रहा है धीरे धीरे। ये समुद्री कचरा जो प्लास्टिक है बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह होती है, जो वहाँ पे जीव जंतु होते हैं, मछलियाँ होती हैं, उनके लिए क्या होता है कि दिक्कत होता है और जो है इन्वायरमेंट को काफ़ी ज़्यादा जो है नुकसान पहुँचा रहा है। कौन? हमारा प्लास्टिक। तो इसी से जो है भारत, ऑस्ट्रेलिया और सिंगापुर जो है मिल करके जो है एक कार्यशाला का आयोजन किए हैं, ठीक है। चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन हमारा, how to prevent the next pandemic नामक पुस्तक किसने लिखा? बिल गेट्स ने, विवेक बिंद्रा ने, इसरवा रीवा ने, जेफ बेजोस ने। किसने लिखा है ये? बिल गेट्स ने लिखा है। बिल गेट्स माइक्रोसॉफ्ट के क्या है? सह संस्थापक हैं।
माइक्रोसॉफ्ट के क्या है ये? सह संस्थापक हैं, ठीक है। और इन्होंने जो है क्या, कौन सी पुस्तक लिखी है? How to prevent the next pandemic नामक पुस्तक को इन्होंने लिखा है। तो ये पुस्तक जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकती है क्योंकि इन्होंने जो भी पैंडमिक हमारा चल रहा है कि जैसे कोविड नाइन्टीन, तो इन्होंने ये बताया कि मतलब नेक्स्ट पैंडमिक अगर आता है तो किस तरीके से हमें जो है उसमें सुधार किया जा सकता है, कैसे बचाव किया जा सकता है। और बहुत ही मतलब इंपॉर्टेंट पुस्तक, क्योंकि आप जानते हैं बिल गेट्स के बारे में कितने जो है बड़े बिजनेसमैन हैं और पहला स्थान काफ़ी दिनों तक इन्होंने बरकरार रखा था जो है। आते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जिससे हमारा चौथा क्वेश्चन क्या कहता है। डिस्को किंग के नाम से प्रसिद्ध कलाकार का निधन हो गया। अभी कल जो है यानी कि पंद्रह फरवरी को इनका निधन हुआ। जैकलिन, अवनीश, बप्पी लहड़ी, सुंदरदास। तो बप्पी लहड़ी, इनका नाम कौन नहीं जानता होगा, ठीक है। बहुत ही ज़बरदस्त सिंगर थे हमारे और इनका भी क्या हो गया है, निधन हो गया है। और डिस्को किंग के नाम से क्या थे, फेमस थे। अभी इनकी उम्र जो है सिक्सटी नाइन ईयर थी, ओल्ड थे, और ये क्या हो गए जो है अभी इनका निधन हो गया है, ठीक है। तो पूछा जा सकता है जो इनका इनका नाम पूछा जा सकता है। और अगर बता दें तो 1970 से 1980 के दशक में उन्होंने ज़बरदस्त जो है अपना काम किया फिल्म इंडस्ट्री में। और अभी लास्ट टाइम में जो 2020 में इनका गाना एक आया था, ठीक। तो याद रखिएगा, हो सकता है किसी पेपर में पूछ लिया जाए। भारतीय रेलवे देश की सबसे बड़ी कुश्ती अकादमी कहाँ स्थापित करेगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आएगा किसी ना किसी पेपर में जरूर आएगा। नई दिल्ली, गुरुग्राम में, हैदराबाद में, चेन्नई में, कहाँ पे स्थापित किया जा रहा है? नई दिल्ली में। नई दिल्ली में कहाँ? किशनगंज। किशनगंज में क्या किया जा रहा है, ये स्थापित किया जा रहा है। लगभग तीस दशमलव सात छः करोड़ रुपए के जो है इसमें दिया जा रहा है। रेल मंत्री कौन है हमारे? अश्विनी वैष्णव जी, ठीक। तो इनके ही द्वारा जो है इसका क्या किया गया जो है आधारशिला रखी गई रखी गई, ठीक है। आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट हो आप लोगों का। हाँ, ये वाला क्वेश्चन देखिए, E O S zero four का प्रक्षेपण किया गया इसरो के द्वारा, डी आर डी ओ के द्वारा, नासा के द्वारा, स्पेस एक्स के द्वारा। किसके द्वारा किया गया यह? इसरो के द्वारा, ठीक है। तो इसके साथ दो उप जो है और छोटे उपग्रह भी भेजे गए हैं, दो छोटे उपग्रह भी क्या है भेजे गए हैं, ठीक। तो अब इसरो की अगर बात करें तो इसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? Doctor S Somanath, doctor S Somanath ji हैं, ठीक। डॉक्टर एस सोमनाथ इसके क्या हैं, अध्यक्ष हैं। अगर हेडक्वार्टर की बात की जाए, हेडक्वार्टर इसका कहाँ पे है? बेंगलुरु। बेंगलुरु में इसका क्या है, हेडक्वार्टर है। स्थापना इसकी कब हुई थी? स्थापना की बात कर ली जाए तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में क्या हुआ था, ये स्थापित किया गया था इसरो, ठीक है। बताइएगा डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी, ये जो दूसरा नंबर है इसकी स्थापना कब हुई थी, इसके बारे में बताइएगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सातवां क्वेश्चन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय चाइल्डहुड कैंसर दिवस कब मनाया गया? अभी जानते हैं आप लोग कि अभी चार फरवरी को कैंसर दिवस मनाया गया, ठीक है। और इसके बारे में हमने बताया था, जो वीडियो नहीं देखा हमारा चार फरवरी वाला जो है current affairs आप जा करके देख लीजिए। मतलब इसमें जो है क्या बताया गया है, मतलब चार फरवरी को कैंसर दिवस मनाया जाता है, तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या थी, थीम इंपॉर्टेंट थी। लेकिन अभी क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय चाइल्डहुड कैंसर दिवस, यानी कि जीरो से लेकर के उन्नीस ईयर के बच्चों में जो ये मतलब बीमारी एक मतलब एक तरीके से जो है फैलती है, उसकी जागरूकता के लिए जो है यह दिवस मनाया जाता है। तो यह दिवस कब मनाया जाता है? यह दिवस कब मनाया जाता है? तेरह फरवरी को, चौदह फरवरी को, पंद्रह फरवरी को, ग्यारह फरवरी को। तो यह दिवस कब मनाया गया? पंद्रह फरवरी को मनाया गया। पहली बार कब मनाया गया था? दो हज़ार दो में मनाया गया था, ठीक। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि ये क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और इसको मतलब देख लीजिए क्योंकि कंफ्यूजिंग टाइप का क्वेश्चन है। कैंसर दिवस चार फरवरी, अंतर्राष्ट्रीय चाइल्डहुड कैंसर दिवस पंद्रह फरवरी, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाँ ये देखिए, ये वाला क्वेश्चन बहुत ही ज़बरदस्त है। टी टी एफ I, ये देखिए टी टी एफ I के संचालन के लिए प्रशासकों की समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? गीता गोपीनाथ को, गीता मित्तल को, रेखा शर्मा को, अंजनी भटनागर को। तो इसमें किसे नियुक्त किया गया है? पूरा दिखा दे क्वेश्चन आप, अंजनी भटनागर, ठीक है। तो अब इसमें देखते हैं हम लोग, तो इसमें देखा जाए कि गीता गोपीनाथ, गीता मित्तल, रेखा शर्मा, अंजनी भटनागर, किसको जो है अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? गीता मित्तल को, ठीक है, गीता मित्तल को। अब गीता मित्तल के बारे में थोड़ी सी जानकारी लें। गीता मित्तल हमारे केंद्र शासित प्रदेश जम्मू एंड कश्मीर की जो मतलब उच्च न्यायालय था ना, मुख्य मुख्य पूर्व मुख्य न्यायाधीश हैं, रह चुकी थी, पूर्व मुख्य न्यायाधीश रह चुकी हैं, ठीक है। तो आप इनके बारे में ये जानते हैं। अभी वर्तमान की बात की जाए, अच्छा पहले तो ये बता दें कि टी टी एफ I का फुल फॉर्म क्या होता है। टी टी एफ I जो हमने अभी लिखा था ना, ये टी टी एफ I, तो देखो टेबल टी से हो गया, दूसरे टी से क्या हो गया, tennis, table tennis federation of India, of table tennis federation of India, ठीक है। तो अब अगर बात की जाए कि इसकी स्थापना कब हुई थी, वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है, देखिए कंफ्यूज मत होइएगा, यह एक प्रशासकों की समिति गठित की गई है, ठीक है, प्रशासकों की समिति, इसके अध्यक्ष के रूप में गीता मित्तल जी को नियुक्त किया गया है। लेकिन ऐसे में इसके जो है, जो बात की जाए, इसके अध्यक्ष कौन है, दुष्यंत चौटाला का नाम सुना होगा आपने, दुष्यंत चौटाला जी जो है इसके क्या हैं, अध्यक्ष हैं, ठीक। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, हेडक्वार्टर कहाँ पे है? नई दिल्ली में है, ठीक। और अगर स्थापना की बात की जाए, स्थापना की बात की जाए 1926 में हुआ था। टीटीएफआई की स्थापना कब हुई थी? 1926 में हुई थी। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नौवां क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है? सीबीएसई का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? नवनीत जोशी, अवनीश जोशी, विनीत जोशी, सत्येंद्र जोशी। तो बताइए जो है एक आईएएस अधिकारी हैं विनीत जोशी जी, इनको क्या किया गया है? इसका नया अध्यक्ष बनाया गया है, ठीक है। ये आईएएस अधिकारी हैं। सीबीएसई का नया अध्यक्ष कौन बने हैं? विनीत जोशी जी बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जैसे कि हमारा दसवां क्वेश्चन क्या कहता है? सौभाग्य योजना के तहत सौर विद्युतीकरण में कौन सा राज्य प्रथम स्थान हासिल किया? सौभाग्य योजना किसके लिए है? सौर ऊर्जा के, के लिए है। तो इसमें प्रथम स्थान किसने हासिल किया है? राजस्थान, अरुणाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा। तो प्रथम स्थान राजस्थान ने हासिल किया है, ठीक है। और इसके बाद अगर सेकंड स्थान की बात की जाए तो छत्तीसगढ़, ठीक है। थर्ड स्थान की बात की जाए तो अपना उत्तर प्रदेश, एंड फोर्थ स्थान की बात की जाए फिर इसके बाद असम है और फिर बिहार है, ठीक है। तो आप याद देखिएगा पहला स्थान इसमें किसने हासिल किया है? राजस्थान ने हासिल किया है। तो ये शायद हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन था। और ये देखिए हमारा ये जो है नंबर दिया गया है, कालिया व्हाट्सएप नंबर, आप संपर्क करके जो है टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं, ठीक है, टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। और जो है ग्यारह पी एम पर, ग्यारह ए एम पर जो है हमारा क्विज हो रहा है फ्री वाला, और बारह पे पेड वाला क्विज हो रहा है, जो आप जुड़ सकते हैं। बाकी जो कोर्सेज हैं, कोर्सेज के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे दें आप लोगों को। ये देखिए पहले नंबर पे हमारा वीडियो वाला कोर्स है, फिर लेखपाल का कोर्स है, ये हमारा मेंस बैच चल रहा है पीसीएस मेंस के लिए। ये प्री का पंद्रह तारीख यानी कि कल से स्टार्ट हो चुका है, पंद्रह से, ठीक है। आप इसके बारे में भी देख सकते हैं। और इसके बारे में अगर जानकारी चाहिए तो आप हमारा एक छोटा सा वीडियो है, कष्ट कर लीजिए जो है उस वीडियो को देख लीजिए, तो उसमें सारी जानकारी दिया है, दिया गया है। बाकी पंद्रह तारीख से ये वाला इसमें भी इंक्लूड है। एक बैच और हमारा जो चल रहा है वो एक मार्च से स्टार्ट होने वाला है, उसमें भी आप लोग जुड़ सकते हैं और पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आज हमारा ये दस क्वेश्चन था जो है, कल फिर मिलेंगे जो है। और लाइक कमेंट दबा के कीजिए, शेयर भी कीजिए, कमेंट वमेंट करते रहिए, सुझाव देते रहिए। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।